Kay Kay Menon एक भारतीय फिल्म अभिनेता है। इनका पूरा नाम कृष्ण कुमार मेनन है। इनका जन्म भारत के केरल राज्य में हुआ। इन्होंने भारतीय सिनेमा में अपने अभिनय की प्रतिभा से एक अलग छाप छोड़ी है। इन्होंने हिंदी फिल्मों के साथ साथ गुजराती, तमिल, मराठी और तेलुगु फिल्मों में भी काम किया है। Kay Kay Menon का जन्म 2 अक्टूबर 1966 को केरल के तिरुवनंतपुरम में हुआ था। इनके पिता का नाम कैशियर मेनन व माता का नाम राधा मेनन है। इनका विवाह निवेदिता भट्टाचार्य के साथ हुआ है। निवेदिता एक अभिनेत्री हैं जिन्होंने फिल्मों के साथ साथ कई टीवी सीरियल में काम किया है। मेनन ने पुणे के खड़की स्थित सेंट जोसेफ हाई स्कूल से वर्ष 1981 में अपनी दसवीं की परीक्षा पास की। इसके बाद उन्होंने मुंबई विश्वविद्यालय से भौतिकी में स्नातक किया। इसके अलावा उन्होंने पुणे विश्वविद्यालय से प्रबंधन विज्ञान विभाग से एमबीए की डिग्री प्राप्त की। अपनी शिक्षा पूरी करने के बाद मेनन ने शुरुआती दौर में काइनेटिक होंडा और मार्लबोरो सिगरेट के विज्ञापनों के लिए काम किया था। मेनन ने अपने करियर की शुरुआत थिएटर से की। उन्होंने अपने एक्टिंग की बारीकियों को थिएटर से ही सीखना प्रारंभ किया। वहां उनकी मुलाकात निवेदिता से हुई और बाद में उनसे उनका विवाह भी हो गया। मेनन ने अपना पहला थिएटर डेब्यू महात्मा गांधी में नसीरुद्दीन शाह के साथ किया था। मेनन ने अपने करियर की शुरुआती दौर में टेलीविजन पर कार्य किया। उनका पहला टेलीविजन शो डर था, जो वर्ष 1995 से 96 में प्रसारित हुआ था। इसमें उन्होंने इंस्पेक्टर अविनाश की भूमिका निभाई थी। इसके बाद उन्होंने कई टेलीविजन धारावाहिक में अपनी अहम भूमिका निभाई। केतन मेहता द्वारा निर्देशित प्रधानमंत्री टीवी शो में मेनन ने पीएम अनिरुद्ध प्रकाश की भूमिका निभाई, जिससे उन्हें बहुत प्रशंसा मिली। मेनन ने वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में फिल्म नसीम से फिल्मों की तरफ रुख किया। इस फिल्म में उन्होंने बहुत छोटी भूमिका निभाई थी। इसके बाद वर्ष 1999 में उन्होंने भोपाल एक्सप्रेस फिल्म की, जिसमें उन्होंने मुख्य भूमिका निभाई। वर्ष 2003 में उन्होंने फिल्म पाँच में एक रॉक संगीतकार के रूप में अभिनय किया। शुरुआती फिल्मी करियर में उन्हें कुछ खास सफलता नहीं मिली, लेकिन इसके बाद वर्ष 2005 में राम गोपाल वर्मा की फिल्म सरकार में उन्हें काम करने का मौका मिला। इस फिल्म में उन्होंने एक नेगेटिव रोल निभाया था। इस फिल्म के लिए उन्हें फिल्मफेयर पुरस्कारों में नकारात्मक भूमिका के लिए सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन हेतु नामांकित किया गया था। इस फिल्म के बाद उन्होंने कई फिल्में की और वर्ष 2014 में आई हैदर फिल्म में उन्होंने खुर्रम मीर की भूमिका निभाई, जिसके लिए उन्हें सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता के लिए फिल्मफेयर और आईफा पुरस्कार दिया गया था। सन 2015 में उन्होंने अक्षय कुमार के साथ फिल्म बेबी की, जिसमें उन्होंने बिलाल खान की भूमिका निभाई थी। इसके अलावा उन्होंने वर्ष 2017 में उन्होंने द गाजी अटैक फिल्म की, जिसमें वे एक नेवल अफसर की भूमिका में नजर आए। मेनन ने फिल्मों के साथ-साथ वेब सीरीज में भी काम किया। उन्होंने अपनी पहली वेब सीरीज 2018 में the great Indian dysfunctional family की थी, जिसमें उन्होंने विक्रम रनौत की भूमिका निभाई थी। साल 2020 में उन्होंने special ऑप्स special OPS नामक वेब सीरीज में हिम्मत सिंह की भूमिका निभाई, जिसे ओटीटी प्लेटफॉर्म हॉटस्टार पर रिलीज किया गया था। यह वेब सीरीज बहुत ही लोकप्रिय हुई। साल 2021 के नवंबर में इसी वेब सीरीज का सिक्वल स्पेशल ऑप्स 1.5 रिलीज किया गया, जिसमें इन्होंने एक युवा रॉ अधिकारी की भूमिका निभाई है। इस वेब सीरीज को भी पहले भाग के तरह ही लोगों द्वारा बहुत प्रशंसा मिली।